पर CM योगी का बयान रात के अंधेरे में अमर्जनसी दिखाई गई थी, कॉंग्रेस में चेहरे बदले लेकिन चर्फ नहीं कॉंग्रेस ने लोगतंतर का गला गोटा था, कॉंग्रेस भारत के लोगतंतर को विदेश में कोस्ती है कॉंग्रेस एवियम पर सवार उठाती है, CM योगी की तरफ से का गया, कॉंग्रेस ने लोगतंतर की लोगतंतर को जबरन समयार में डाला, विपक्षी नेताओं को एमर्जनसी में जेल में डाला गया था तो तमाम बड़ी बात है, फिलार उनकी तरफ से आपर कही गई है, तो आपको वता दें, ये बड़ी जनकारी है इस वक्त की फिलार आपको वता दें, रात के अदेरे में एमर्जनसी लगाई गई, मुख्य बंतरी की तरफ से का आ गया एक तरफ कॉंग्रेस का यत ताना साही पूर्ण रवया, जिसने आज से नहीं, या 1975 में ही नहीं, आजादी के तत्काल बाद, समिधान अंगेकार करने के मातर दो वर्स के अंदर ही, देश के समिधान में संसोधन करके, धरा 370 को उसमें जवरन डाल करके, देश के अंदर, देश की ए खंड़ता को चुनोती देने वाली धरा 370 को डालने का प्रियास किया था, इसके उपनांते भी समय समय पर कभी मीडिया पर को प्रतिबंदित करके, कभी अन्य तरीके से, प्रत्यक्स और प्रत्यक्स रूप से, लोक लग दोक तंदर के सभी अस्तंबों को कमजोर करने का प्रियास किया था, 1975, 25 जनवरी 1975, उसकी प्राकाष्टा के रूप में इस देश ने और दुनिया ने देखा था, 1975 की मरजन्सी की घटना की पचास वर्स पूरे हो रहे हैं, 1975 में देश के लुक तंदर को बचाने के लिए, समिधान को फिर से बहाल करने के लिए, नागरिक अधिकारों की रक्सा करने के लिए, जिन लोगों ने जेल की यात्नाओं को सहा था, जिन लोगों ने उस काल घंड में लोक तंदर के लिए, अपना सर्वस्तु ने चावर करने का कारे किया था, हमें आश्चरे होता है कि उनकी वर्तमान पीड़ी उसी कॉंग्रेस की गोद में बैट करके, देश को फिर से कॉंग्रेस की ताना साही और लोक तंदर बिरोधी, समिधान बिरोधी, तंग दायरे की और धकेलने का कुछित प्रियास कर रही है, कॉंग्रेस आज भी उसी रास्ते पर चल लई है, और उसी का पेड़ा में जहां भी कॉंग्रेस नित्रत्तों की सरकारे हैं, उनका रविया, उनके कारे पढ़नाली, उनके द्वारा के जाने वाले किर्थे, इस बात के उधारन परस्तुत करते हैं.